वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार दोस्तों, POLITY के एक और लेक्चर में आपका स्वागत है। आज हम लोग पहुँच गए हैं भैया नागरिकता यानी सिटीजनशिप चैप्टर पे। इससे पहले कि अगर आपने नहीं देखे हैं लेक्चर तो मैंने प्लेलिस्ट बना दी, इसके पहले के भी लेक्चर आप देख सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं नागरिकता का आर्टिकल भी जानेंगे और जानेंगे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। ठीक है, देखो भारत में आपको पता हो सिंगल सिटीजनशिप है या एकल नागरिकता है। कैसी नागरिकता भारत में? एकल नागरिकता है। ब्रिटेन से प्रेरित है हमारी नागरिकता, क्योंकि ब्रिटेन में भी एकल नागरिकता यानी सिंगल सिटीजनशिप है। अमेरिका में बल्कि ऐसा नहीं है, अगर आपको पता हो अमेरिका में दोहरी नागरिकता होती है कि स्टेट की भी सिटीजनशिप होती है और देश की भी सिटीजनशिप होती है। ठीक है, हमारे पास एक राज्य की और एक ही देश की सिंगल सिटीजनशिप होती है। ठीक है, मतलब मैं ऐसा नहीं हो सकती कि अब जैसे आपने देखा होगा अक्षय कुमार थे, ये कनाडा के सिटीजन थे, तो ये भारत के नागरिक नहीं थे, तो ये वोट वोट नहीं देते, कभी आपने इनको देखा होगा। ठीक है, अगर आप किसी दूसरे देश की सिटीजनशिप लेते हैं तो आपको यहाँ की सिटीजनशिप नहीं मिलेगी, छोड़नी पड़ेगी। ठीक है, नागरिक भारतीय राज्य के पूर्ण सदस्य होते हैं पहली चीज़, और उनकी इस पर पूर्ण निष्ठा होती है। इन्हें सभी सिविल और राजनीतिक अधिकार प्राप्त होते हैं। दूसरी ओर एक होते हैं विदेशी। ठीक है, विदेशी क्या होते हैं? किसी अन्य राज्य के नागरिक होते हैं, आपको पता है, इसलिए उन्हें सभी नागरिक एवं राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं होंगे, पहली चीज़। अब फंडामेंटल राइट्स हैं, आप सोचिए क्या हमारे भारतीयों के लिए क्या विदेशियों को भी मिलेंगे? नहीं, सारे फंडामेंटल राइट्स विदेशियों को थोड़ी मिलेंगे, कुछ मिलेंगे, सारे नहीं मिलेंगे। अब विदेशी भी दो तरह के होते हैं, एक विदेशी मित्र होते हैं और एक विदेशी शत्रु, जैसे पाकिस्तानी मान लो, या जिससे हमारी वॉर चल रही है वो विदेशी, तो उसको तो कुछ भी नहीं दिया जाएगा। विदेशी मित्र वे होते हैं जिनके भारत के साथ अच्छे संबंध है, और विदेशी शत्रु जिनके अच्छे संबंध नहीं है, युद्ध वगैरह चल रहा हो, जैसे चाइना वाइना मान लो। तो जो विदेशी होते हैं ना, उनको अनुच्छेद बत्तीस भी नहीं हम लोग देते हैं, उन्हें कम अधिकार प्राप्त होते हैं, वे गिरफ्तारी और नज़रबंदी के विरुद्ध सुरक्षित नहीं होते हैं। अब एक बहुत शॉर्ट में सिंपल चीज़ बता रहा हूँ, सिटीज़न और यहाँ लिख लो विदेशी या एलियन। ठीक है, सिटीजन को मिलता है पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, मतलब ये जो है ये सिटीजन को मिलेगा सिर्फ, एलियन को ये नहीं मिलता। बाकी एलियन मतलब विदेशी जो है, विदेशी सारे राइट मिलेंगे उसको, पर ये नहीं मिलेंगे। आर्टिकल पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये सभी मैं अभी आपको पढ़ाऊंगा, बाकी आर्टिकल मैं पढ़ा भी चुका हूँ अगर आपने देखा होगा। पंद्रह क्या कहता है? इक्वालिटी, वो मतलब डिस्क्रिमिनेशन नहीं हो सकता धर्म, जाति, है ना, इन सब के विरुद्ध। सोलह इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी की बात करता था। उन्नीस फ्रीडम जो छः तरह की दी है। उनतीस और तीस कल्चरल माइनॉरिटी है। तो खैर अभी आप इतना याद रखो, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये सिर्फ नागरिक का है, विदेशी को नहीं। पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस। डायरेक्ट सवाल पूछ लेता कि कौन सा आर्टिकल सिर्फ और सिर्फ नागरिकों को मिलेगा, विदेशियों को नहीं, तो पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस। ठीक है, अब देखिए, जब संविधान बना था ना 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को, जब हमने 1950 को जब हमने इसको लागू करा था, तब किसको सिटीजनशिप देनी है किसको नहीं देनी, बड़ी लफड़ा चल रहा था, क्योंकि इंडिया पाकिस्तान का डिवीजन हुआ है। तो ये सारा कार्यभार संसद पे छोड़ दिया गया था कि संसद बनाएगा नियम कि कैसे क्या किसको नागरिकता देनी है, किसकी छीननी है। तो इसलिए सिटीजनशिप एक्ट बना था 1955 में। कब बना था सिटीजनशिप एक्ट? मतलब नागरिकता जो अधिनियम है 1955 में बना था। अब इसमें अभी तक छः बार अमेंडमेंट हो चुका है, तो ये सवाल इस बार मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आ सकता है। एक बार उन्नीस सौ छियासी में हुआ, उन्नीस सौ बानवे में हुआ, 2003 में हुआ, 2005 में होगा, 2015 में होगा और लेटेस्ट सी ए 2019 में आ जाएगा, ठीक है। छियासी, बानवे, तीन, पाँच, पंद्रह, उन्नीस। कितनी बार हुआ भैया सिटीजनशिप में अमेंडमेंट? छियासी, बानवे, तीन, पाँच, पंद्रह, उन्नीस, छियासी, बानवे, तीन, पाँच, पंद्रह, उन्नीस, यानी छः बार हुआ अभी तक ये। कितनी बार? छः बार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अपने हम लोग दूसरे की तरफ। संविधान भारतीय नागरिकों को निम्नलिखित अधिकार एवं विशेषाधिकार प्रदान करता है, विदेशियों को नहीं देता, ठीक है। कौन सा नहीं देता अभी मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया। पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस, ये विदेशियों को नहीं मिलेंगे। पंद्रह क्या है अभी हम लोग फंडामेंटल राइट में पढ़ेंगे। धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद के विरुद्ध अधिकार, ठीक है। दूसरा सोलह क्या कहता है? लोक नियोजन के विषय में समता का अधिकार, मतलब ये थोड़ी अपनी एलियन कहेगा मुझे भी आई ए एस बनना है, है ना, ऐसा नहीं हो सकता। वाक स्वतंत्र एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में वो जी जो छः राइट दिए वो भी आर्टिकल उन्नीस नहीं मिलेगा। संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार आर्टिकल उनतीस तीस भी नहीं मिलेगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़, लोकसभा राज्य के विधानसभा चुनाव में मतदान भी नहीं कर सकता। वो क्या कर सकता? नहीं कर सकता। नहीं तो मोदी जी तो दूसरे देश को बुला बुला के, मोदी जी को खैर ज़रूरत नहीं है, राहुल राहुल गांधी लोग तो दूसरे देश से बुला बुला के वोट डलवा लेंगे। संसद एवं राज्य विधानमंडल की सदस्यता के लिए चुनाव लड़ने का अधिकार नहीं है। सार्वजनिक पद जो होते हैं जैसे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, उच्चतम और उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, भाई जब लोक आय नियोजन ही नहीं मिल सकता तो लोक पोस्ट कैसे मिल सकती है ना, तो ये सब तो मिल ही नहीं सकती। यानी उपरोक्त अधिकारों के साथ नागरिकों को भारत के प्रति कुछ कर्तव्य का भी निर्वहन करना होता है। उदाहरण के लिए टैक्स देना, राष्ट्रीय ध्वज और राष्ट्रीय गान का सम्मान करना, देश की रक्षा करना, ठीक है। बहुत मज़े की बात है और बहुत इंपॉर्टेंट, ये याद रखना। भारत में जो नागरिक जन्म से हो, मतलब बाय बर्थ, जिसके माता पिता और वो सब यहीं जन्म लिए हो, या विदेश में जन्म लेने के पश्चात, मतलब मान लीजिए आपने अमेरिका में जन्म लिया है, ठीक है, पर आप अब भारत के नागरिक बन गए, तो आप राष्ट्रपति का पद धारण कर सकते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मान लीजिए आपका बर्थ भी यहीं हुआ है तो आप सिटीजन यहाँ के हैं, और मान लीजिए आपका बर्थ दूसरे देश में हुआ पर अब आपने भारत की नागरिकता ले ली है, तो भी आप भारत के राष्ट्रपति बन सकते हैं। पर अमेरिका में ऐसा नहीं है। अमेरिका में अगर आप जन्म से वहाँ के नागरिक हैं तभी राष्ट्रपति बन सकते हैं, ठीक है, जन्म से वहाँ राष्ट्रपति है। जैसे देखो ना, इंडियन मूल के कितने लोग जो रहते हैं वो वहीं से हैं, बाय बर्थ, उनका बर्थ ही वहीं हुआ। अगर वो दूसरे देश में जन्म लिए होंगे तब वहाँ के नागरिक बनेंगे तो नहीं बन सकते राष्ट्रपति। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, इनको ज़रूर याद रखिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है ये। अब देखिए आर्टिकल समझ लेते हैं एक बार।
आर्टिकल देखो पाँच से ग्यारह में दिया हुआ है, किसमें दिया? आर्टिकल पाँच से ग्यारह सिटीजनशिप से डील करता है और भाग दो में दिया हुआ है, ठीक है। संविधान नागरिक शब्द को परिभाषित नहीं करता, पहली चीज़, लेकिन नागरिकता के लिए पात्र व्यक्तियों की विभिन्न श्रेणियों का विवरण जो है आर्टिकल पाँच से ग्यारह में दे रखा है, ठीक है। आर्टिकल पाँच से ग्यारह में। चलिए आर्टिकल देखते हैं अब। आर्टिकल पाँच क्या कहता है भाई? आर्टिकल पाँच कहता है citizenship at the commencement of constitution, मतलब संविधान के प्रारंभ में नागरिकता कैसे दी जाएगी, ये आर्टिकल पाँच डिसाइड करता था, ठीक है। आर्टिकल पाँच क्या करता था? संविधान के प्रारंभ में नागरिकता। अब इसमें तीन शर्तें रखी गई, ठीक है। तीन में से कोई शर्त पूरी होनी चाहिए, ठीक है। क्या थी आर्टिकल पाँच में तीन शर्तें? या तो भैया उसका जन्म भारत में हुआ हो, ठीक है, क्या करा गया, या तो आपका भारत में जन्म हुआ हो। अब देखो भारत में तो जन्म बहुत लोगों का होगा, उस टाइम तो बहुत सारे अंग्रेज भी थे, तो जि, जिनका भी जन्म वहाँ से होगा क्या वो भारत के सिटीजन बन जाएंगे? बिल्कुल, ये कर दिया गया। जिसका भी जन्म भारत में होगा, ठीक है, आज़ादी के टाइम, तो वो भारत का सिटीजन होगा। दूसरा, या तो उसके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो, ठीक है, उसके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो। अब मान लो ये वाला प्रोविजन बी वाला क्यों रखा गया, क्योंकि कारण ये था कि अब जैसे लाला हरदयाल वगैरह को पता होगा आपको, जो विदेशों में भी रेवोल्यूशनरी मूवमेंट चला रहे थे, अब वो तो यार विदेश में है, ठीक है, अब उनके बच्चे अच्छे वहाँ अगर पैदा होंगे तो क्या उनको भारत की नागरिकता नहीं मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी, क्योंकि वो तो भारतीय है ना, इसलिए, ठीक है। ऐसे जो भी विदेशों में काम कर रहा था भारत के लिए, उसके भी बच्चों को भारत की नागरिकता मिलेगी अगर उसके पेरेंट कैसे हैं, इंडियन है, ठीक है। तो दो कंडीशन हुई, क्या, या तो उसका जन्म भारत में हो या उसके माता पिता का जन्म भारत में हो। तीसरी स्टेटमेंट रखी गई, संविधान लागू होने के पाँच साल पहले भारत में रहता हो, ठीक है। संविधान जब लागू हो उसके पाँच साल तक वो भारत में रहता हो। कितने साल तक? पाँच साल तक। तो आर्टिकल पाँच में आपने देखा तीन कंडीशन दी। क्या तीन कंडीशन हो गई? पहली हुई या तो भारत में जन्म लिया हो, दूसरी हुई या तो उसके माता पिता ने भारत में जन्म लिया हो, तीसरी हुई कि जब संविधान लागू हुआ, संविधान कब लागू हुआ? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हुआ, उसके पाँच साल पहले तक अगर भारत में रहते हो आप तो आपको भारत की नागरिकता मिल जाएगी, ठीक है। अब देखते हैं आर्टिकल छः क्या कहता है। आर्टिकल छः बहुत सिंपल है। आर्टिकल छः कहता है person who have migrated to India from Pakistan, ठीक है। अब आर्टिकल छः सात का कोई मतलब नहीं बचता है, पाँच का भी, ठीक है, ये तब के टाइम के लिए ज़्यादा जरूरी था। आर्टिकल छः क्या कहता है? पाक से भारत आए लोगों की नागरिकता। अब कई लोग ये नो ये पता चला कि यार इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन हो जाएगा, ठीक है, तो वो लोग पहले ही पाकिस्तान चले गए, पर बाद में इतना ज़्यादा आपने देखा वॉयलेंस हुआ ना, तो इन लोगों ने लगा यार इंडिया ही सही है, तो ये लोग वापस आने लग गए। अब इंडिया ऐसा तो करेगा नहीं कि जो चला गया तब उसको हम देंगे नहीं, ठीक है भाई, वो तो था हमारा भारतीय नागरिक, बेचारा भूल भटक गया था, चला गया, पर अब वो वापस आएगा। तो सरकार ने ये डेट रख दी थी, एक परमिट सिस्टम लॉन्च करा था सरकार ने उन्नीस जुलाई उन्नीस सौ अड़तालीस को। अब जो भी पाकिस्तान से, पाकिस्तान से भारत आ गया 19 जुलाई 1948 से पहले, 19 जुलाई 48 से पहले, तो उसको तो तुरंत नागरिकता दे दी गई कि ठीक है भाई तुम आ गए आ जाओ। पर अगर इस डेट के बाद आएगा तो उसको छः महीने इंतजार करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन कर दो, छः महीने के बाद तुम्हें मिल जाएगी, यहीं रहो भारत में, छः महीने का वेट करो रजिस्ट्रेशन करके आपको सिटीजनशिप मिल जाएगी, ठीक है। तो छः क्या कहता था, पाकिस्तान से भारत आए लोगों की नागरिकता के बारे में क्या मिलेगी, ये परमिट सिस्टम याद रखो। अब देखते हैं आर्टिकल सात क्या कह रहा है। तो आर्टिकल सात क्या कह रहा है दोस्तों, आर्टिकल सात कह रहा है rights of citizenship of certain migrate to Pakistan. मतलब अब वो छह क्या कह रहा था, पाकिस्तान से जो भारत आ रहे थे, ठीक है, और सात क्या कह रहा है, भारत से पाकिस्तान गए लोगों की नागरिकता। अब कई लोग भारत से पाकिस्तान जा रहे थे पर बाद में वापस आएंगे, ठीक है, मतलब भारत से चले गए पाकिस्तान, बाद में वापस आएंगे। भारत से गए पाक के लिए क्या थी कि एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाक गया हो पर वापस आ जाए तो रजिस्ट्रेशन करना होगा, समझ रहे हो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि सात में क्या है, भारत से पाकिस्तान गया है, और छः में क्या था, पाकिस्तान से भारत आया, ठीक है। तो जब भारत से पाकिस्तान जाएगा एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद गया हो और वापस आ जाए तो भी उसको क्या करना पड़ता था, रजिस्ट्रेशन, और छः महीने तक रहे, छः महीने बाद मिल जाती थी दोस्तों। आर्टिकल आठ देखिए क्या कह रहा है, भारत के बाहर रह रहे बच्चे अगर उनके माता पिता भारतीय हैं। अब कई लोग क्या है भैया, भारत के बाहर पैदा हो गए, अगर उनके माता पिता भारत के हैं तो उनको भी सिटीजनशिप मिल जाएगी, ठीक है। अब जैसे जितने भी यार ये देख लो ना, डिप्लोमेट है, ठीक है, कोई राजदूत है वो दूसरे देश में रहता है, अब उसके बच्चे हुए तो क्या उसको नागरिकता नहीं मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। तो आर्टिकल आठ में पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन की बात करता है, पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन मतलब उसके माता पिता भारतीय हैं, वो दूसरे देश में है, ठीक है, तो उसको भी नागरिकता मिल जाएगी, ठीक है। जैसे ऋषि सुनक है, अभी इंग्लैंड की सिटीजनशिप है, अब वो चाहे भारत के सिटीजन बन सकते हैं पर उनको इंग्लैंड की छोड़नी पड़ेगी, ठीक है। चलिए आर्टिकल नौ क्या कह रहा है, person voluntarily acquire citizenship of foreign country shall not to be a citizen. आसान भाषा में कहें तो विदेशी नागरिकता लेने पर भारत की नागरिकता समाप्त हो जाएगी, भारत की नागरिकता समाप्त कर दी जाएगी जैसे ही आप दूसरे देश की नागरिकता लेते हैं, मतलब नो ड्यूअल सिटीजनशिप, ठीक है। कहता है ड्यूअल सिटीजनशिप नहीं होगी भारत में, ये आर्टिकल नौ कहता है। आर्टिकल दस देख लेते हैं, आर्टिकल दस भी बहुत आसान है, continuation of rights of citizenship, continuation of right of citizenship मतलब आपकी नागरिकता बनी रहेगी जब तक आप कोई नागरिकता के नियम नहीं तोड़ते हैं। मान लीजिए आप भारत पाकिस्तान का युद्ध हो रहा है, पाकिस्तान के साथ युद्ध करने लग गए हैं ना, भारत को धोखा दे रहे हैं, कोई राजद्रोह का काम करते हैं, देशद्रोह का काम करते हैं ना, मतलब कहने का पार्लियामेंट जो कानून बनाएगी नागरिकता का, अगर आप वो तोड़ते हैं कि आपकी नागरिकता इन कारणों से छीनी जाएगी तो भैया आपकी नागरिकता छीनेगी, ऐसे नागरिकता नहीं छीन सकती। ये आर्टिकल दस में लिखा है कि आपकी सिटीजनशिप बरकरार रहेगी जब तक आप कोई ऐसा काम नहीं करते जिससे नागरिकता छिनती है। और वो कानून बनाता कौन है? आर्टिकल ग्यारह के तहत पार्लियामेंट ही बना सकती है नागरिकता से रिलेटेड कानून, और पार्लियामेंट में भी कौन? होम मिनिस्ट्री को अधिकार होता है, ठीक है। किसको अधिकार होता है? होम मिनिस्ट्री को, आर्टिकल ग्यारह के तहत।
और दोस्तों नागरिकता में छह बार संशोधन हो चुका है। कितनी बार? छह बार। उन्नीस सौ छियासी में, बानवे में, दो हज़ार तीन में, दो हज़ार पाँच, पंद्रह, उन्नीस, ठीक है। कौन कौन सा? छियासी, बानवे, तीन, पाँच, पंद्रह, उन्नीस, ठीक है। तो फटाक से कर लेते रिवीजन भैया। आर्टिकल पाँच क्या कह रहा है? आर्टिकल पाँच कह रहा है पाँच से ग्यारह सिटीजनशिप है। पाँच कहता है संविधान के प्रारंभ में नागरिकता, तीन कंडीशन में कोई एक पूरी हो, उसका जन्म भारत में हुआ हो या उसके माता पिता का जन्म भारत में हुआ हो या संविधान लागू होने के पाँच साल पहले भारत में रहता हो। छः कहता था कि जब कोई पाकिस्तान से भारत आएगा, क्या कहता था? पाकिस्तान से भारत आएगा तो उसको 19 जुलाई 1948 से अगर पहले आ गया है तो रजिस्ट्रेशन नहीं करना पड़ेगा, नहीं तो इसके बाद आएगा तो रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा और छः महीने भारत में रहना पड़ेगा, ठीक है। आर्टिकल सात क्या कहता है? सात कह रहा था भारत से पाक गए लोगों की नागरिकता, ठीक है, भारत से पाकिस्तान जो गया है और एक मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद पाकिस्तान गया है अगर और उसके बाद वापस आ जाए तो रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, ठीक। आठ क्या कहता है? भारत के बाहर रह रहे बच्चे अगर उनके भारत माता पिता भारतीय हैं, ठीक है, यानी पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन की बात कर रहा है, जो भी विदेशों में रहते हैं उनके माता पिता अगर भारतीय हैं तो उनको नागरिकता मिल जाएगी, आठ कहता है, ठीक है। नौ कहता है विदेशी नागरिकता लेने पर आपकी सिटीजनशिप छिन जाएगी, मतलब नो ड्यूअल सिटीजनशिप। दस क्या कहता है कि नागरिकता आपकी बरकरार रहेगी जब तक आप कोई असंवैधानिक काम नहीं करते हैं, ऐसा कोई नागरिकता कानून नहीं तोड़ते हैं, जो कौन बनाता है? सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल ग्यारह के तहत नागरिकता के कानून संसद बना सकती है और संसद में भी होम मिनिस्ट्री, ठीक है। तो ये थे आर्टिकल पाँच से ग्यारह दोस्तों। I hope आपको मजा आया होगा, समझ में आया। अगर वीडियो जारी रखना चाहते हो इसके बाद मैं पढ़ाऊंगा आपको राइट टू इक्वालिटी, सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल कवर करा दूंगा, सिर्फ और सिर्फ आर्टिकल तक ही खुद को सीमित रख रहा हूँ। तो कैसा लगा ज़रा कमेंट में बताइए। तो ये आर्टिकल जरूर लर्न कर लीजिएगा, आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी है। अब देखिए, देखते हैं भारत में आपको बताया एकल नागरिकता है और अनुच्छेद ग्यारह क्या कहता है? अनुच्छेद ग्यारह के अंतर्गत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने की शक्ति दी गई है। अभी बताया मैंने आपको कि आर्टिकल ग्यारह के तहत संसद में, मतलब देखो होगा आपने कि जो सी ए आया, किसने बनाया भैया? सेंटर ने, केंद्र ने। तो मतलब कहने का ये, नागरिकता से संबंधित किसी भी कानून को राज्य सरकारें नहीं बना सकती, इसको सिर्फ और सिर्फ केंद्र सरकार ही बना सकती है, ठीक है। और इसीलिए बना है भारतीय नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन, जिसमें समय समय पर छः बार अमेंडमेंट हो चुका है, अभी मैंने आपको बताया है, ठीक है। छियासी बानवे पाँच पंद्रह उन्नीस, ठीक है। कब कब हुआ? छियासी बानवे दो हज़ार तीन पाँच पंद्रह उन्नीस। अब नागरिकता अधिनियम जो है उसमें पांच शर्तें बताता है कि कैसे आपको नागरिकता मिल सकती है। आपको इन पांच शर्तों में से कोई भी अगर आप पूरी करेंगे तो आप भारतीय नागरिक बन जाएंगे। कैसे? एक तरीका है जन्म से, दूसरा है वंशानुगत, तीसरा है पंजीकरण यानी रजिस्ट्रेशन, चौथा है प्राकृतिक, पांचवा है क्षेत्र समाविष्टि करने के आधार पर। तो आइए इन सबको अलग अलग समझ लेते हैं एक बार।
और देखिए, इनमें आप ज़्यादा कंफ्यूज मत होइए कि डेट्स याद रखनी नहीं, कभी आप पूरे जीवन के पेपर उठा के देख लीजिए, कभी नहीं पूछता कि किस समय पैदा हो तो कब क्या मिलेगा, कुछ नहीं। बस ये याद रखो, जन्म से मिल सकती है, किसको मिलेगी जन्म से? जो भारत में जन्म लेगा। और उसके माता और पिता दोनों कैसे होने चाहिए? भारतीय होने चाहिए, बस सिंपल सी बात याद रखो। वंशानुगत का मतलब समझे, आप इंडियन ओरिजिन हो, आपके माता पिता कभी ना कभी या दादा वादा कोई भी आपके भारतीय रहे थे, अब आप विदेश में जन्म लिए हो, वंशानुगत मतलब विदेश में जन्म लिया है आपने, तो आपको भारत की नागरिकता मिल जाएगी, पर जन्म लेने के एक साल के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा, ठीक है। नहीं कराए तो नहीं मिलेगी, सिंपल सी चीज़ है। पंजीकरण या रजिस्ट्रेशन क्या होता है? देखिए, अगर आपको भारत की नागरिकता लेनी है तो आप सात साल भारत में रहिए, सात साल आपको नागरिकता मिल जाएगी, सिंपल सी चीज़ है। रजिस्ट्रेशन कराइए, रजिस्ट्रेशन कराएंगे उसके पीछे एक साल लगातार रहिए और सात साल भारत में गुजारिए, आपको नागरिकता मिल जाएगी। रजिस्ट्रेशन आपको दूसरे देश की छोड़नी पड़ेगी, सिंपल सी चीज़ है। प्राकृतिक मतलब आप चौदह साल तक अगर भारत में रहते हैं, ठीक है, तो भी आपको नागरिकता मिल जाएगी। चौदह साल में एक साल रजिस्ट्रेशन जब कराने जाएंगे ऑफिस में, एक साल लगातार रहिए। मान लीजिए आज, आज आप गए रजिस्ट्रेशन कराने, तो उसके पीछे एक साल आपने भारत में रहा हो, आपके पास प्रूफ होगी आप एक साल से भारत में हो, तो चौदह में से एक बचे तेरह, ठीक है, तेरह साल, तेरह साल में आपको क्या करना है, तेरह साल आपको भारत में गुजारने हैं, तेरह साल आपको भारत में गुजारने हैं टुकड़ों में, ठीक है, कैसे गुजारने हैं? टुकड़ों में। तो नेचुरलाइजेशन में होता है चौदह साल अगर आप भारत में रहोगे, सिंपल सी चीज़, तो आपको मिल जाएगी यहाँ की नागरिकता, पर दूसरे देश की छोड़नी पड़ेगी, उसको प्राकृतिक बोलते हैं, ठीक है। क्षेत्र समाविष्टि करने पे अब देखो, जैसे हमने सिक्किम को अपना लिया, गोवा दमन दीव को ले लिया, दादर नागर हवेली को ले लिया, तो उसके सारे लोग भारतीय बन गए, सिंपल सी चीज़, बहुत सिंपल है। इसमें बस देखो कुछ नहीं पूछता है, जो मैं बता रहा हूँ, ये कितनी बार अमेंड हुआ, भाग पूछ लेगा, आर्टिकल आठ नौ दस, नहीं नौ दस ग्यारह पूछता है अगर पूछेगा तो, और नागरिकता कितने तरीके से मिल सकती है ये पूछता है, ठीक है, और कैसे जा सकती है, इससे ज़्यादा ना कभी जीवन में पूछता है, ना पूछेगा, ना मेंस में तो इसका कोई काम ही नहीं है। मेंस में हाँ सी ए से रिलेटेड सवाल बन सकता है कि सी ए के क्या प्रोज हो सकते हैं, क्या कौन, मतलब क्या लाभ क्या हानि हो सकती है, सी ए कितनी बार अमेंड हुआ है, सिंपल सी चीज़। भारतीय नागरिकता का अंत कितने प्रकार से होता है, या तो आप खुद ही त्याग दें, स्वैच्छिक त्याग, कि आपने कहा कि मैं अब भारत की नागरिकता त्यागना चाह रहा हूँ मैं, तो ख़त्म हो गई। बर्खास्त के द्वारा, या तो किसी ने आपको क्या करा, आपने कोई देश विद्रोही काम कर दिया, देशद्रोही, तो आपकी नागरिकता को सरकार कैंसिल कर देगी, ठीक है, या वंचित कर दिया जाए, केंद्र सरकार द्वारा भारतीय नागरिक को बर्खास्त करना होगा यदि नागरिकता आपने फ्रॉड व्रॉड तरीके से ली होगी, संविधान के अनुरूप कार्य नहीं अगर आप करेंगे तो भी आपको हटा दिया जाएगा, सिंपल है। यदि आप युद्ध के दौरान शत्रु के साथ मिल जाते हैं, कोई खुफिया जानकारी उसको देते हैं तो भी हटा दिया जाएगा। कहने का मतलब गद्दारी करेंगे अगर, ठीक है। पंजीकरण या प्राकृतिक नागरिकता के पाँच वर्ष के दौरान नागरिक को किसी देश में दो वर्ष की कैद हुई हो अगर, तो भी हटा दिया जाएगा, ठीक है। नागरिक सामान्य रूप से भारत के बाहर सात वर्षों से रह रहा हो, अगर भारत छोड़ के आप सात सालों से कंटिन्यू वहीं हो तो आपको नागरिकता छिन जाएगी आपकी, ठीक है, याद रखिएगा ये।
भारतीय संविधान संघीय है और इसने दोहरी राज पद्धति को अपनाया है, लेकिन इसमें केवल एकल नागरिकता है, अर्थात भारतीय नागरिकता, जहाँ राज्यों के लिए कोई पृथक नागरिकता की व्यवस्था नहीं है। अन्य संघीय राज्यों जैसे अमेरिका और स्विट्जरलैंड में दोहरी नागरिकता है, ठीक। बाकी ये मैंने बताया अनुच्छेद पंद्रह किसी भी नागरिक के खिलाफ ये सिर्फ भारतीय नागरिक को मिलता है, जो भारत का नागरिक नहीं है उसे नहीं मिलेगा। अनुच्छेद ग्यारह क्या कहता है कि संसद ही बना सकती है नागरिकता से रिलेटेड कानून को, अनुच्छेद ये ग्यारह कहता है, सिंपल सी बात, ठीक है, केवल संसद बना सकती है। और नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन में अब तक छः बार अमेंडमेंट हो चुका है, ठीक है। और इसकी धारा पाँच एक कहती है नागरिकता प्राप्त करने के लिए भारतीय मूल के व्यक्ति को सात साल के लिए भारत में रहना होगा। तो अभी बताया मैंने रजिस्ट्रेशन के लिए आपको सात साल रहना पड़ता है, ठीक है। और सिंपल सी चीज़ भाग दो में है अनुच्छेद पाँच से ग्यारह में, ये मैंने अभी आपको कराई दी है। और ये क्या कहता है, नागरिकता का जो कानून है ये केवल उन व्यक्तियों की पहचान करता है इसके प्रारंभ में यानी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को भारत के नागरिक बन गए थे या नहीं। ना तो कोई स्थायी और ना कोई विस्तृत प्रावधान है इसमें। यह इसके प्रारंभ होने के बाद नागरिकता के अधिकरण या हानि की समस्या को निपटाता नहीं है। कहने का मतलब बस ये है कि संवैधानिक प्रावधान इसमें यह है कि नागरिकता से संबंधित सभी कानून संसद समय समय पर बताती रहेगी और बनाती रहेगी, ठीक है। बस इससे ज़्यादा इससे इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। कभी भी आप कोई भी पेपर उठा के देख लीजिए, यूपीएससी हो, पीसीएस हो, कोई भी ऑल इंडिया का एग्जाम हो, जितना बताया आपको उससे ज़्यादा नहीं मिलना है। क्या आर्टिकल आपको आठ, नौ, दस, ग्यारह याद रखना है, और नागरिकता भाग दो में है, आर्टिकल पाँच से ग्यारह में ये याद रखना है। सिटीजनशिप में छः बार अमेंडमेंट हुआ है, ये याद रखना है, ठीक है। नागरिकता कैसे मिलती है, कैसे छिनती है, ये याद रखना है, बस इससे ज़्यादा आपको नहीं याद रखना है, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अब शुरू करेंगे फंडामेंटल राइट्स।